सपा में शुरू हुआ चुनावी बार, अखिलेश की चेतावनी के बाद स्वामी प्रसाद मौर्य ने ले लिया बड़ा फैसला, छोड़ दिया पद। क्या सपा से दूर जाने का प्लान फाइनल हो गया है या फिर लोकसभा के टिकट के लिए दबाव बना रहे स्वामी? सपा नेता बोले, स्वामी का दूर जाना बेहतर, अखिलेश का दिया सम्मान पचा नहीं पा रहे। UTTARPRADESH की सियासी जगत से इस वक्त की बड़ी अपडेट सामने आई है। सपा नेता स्वामी प्रसाद मौर्य भले ही अपने बयानों के लिए सुर्खियों में रहते हो, लेकिन आज उनका त्यागपत्र सामने आया, जिसके बाद एक बार फिर से वो खबरों में छा गए हैं। स्वामी प्रसाद मौर्य ने सपा के राष्ट्रीय महासचिव के पद से इस्तीफा दे दिया है। पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष व अन्य नेताओं पर अपने उपहास का आरोप भी उन्होंने लगाया है। त्यागपत्र में कहा है कि मैं पद से त्यागपत्र दे रहा हूं, पार्टी से नहीं, यानी कि वो सपा के साथ बने रहेंगे, लेकिन सपा के महासचिव अब नहीं रहेंगे। उनका कहना है कि वो कार्यकर्ता के तौर पर पार्टी का काम करते रहेंगे। चलिए आपको दिखाते हैं कि स्वामी प्रसाद मौर्य ने अखिलेश यादव को जो पत्र लिखा है उसमें क्या कुछ बातें कही गई हैं। स्वामी प्रसाद मौर्य ने लिखा, जब से मैं समाजवादी पार्टी में शामिल हुआ हूं, लगातार जनाधार बढ़ाने की कोशिश कर रहा हूं। सपा में शामिल होने के दिन ही मैंने नारा दिया था कि पचासी तो हमारा है, पंद्रह में भी बंटवारा है। हमारे महापुरुषों ने भी इसी तरह की लाइन खींची थी। भारतीय संविधान निर्माता बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर ने बहुजन हिताय बहुजन सुखाय की बात की तो डॉक्टर राम मनोहर लोहिया ने कहा कि सोशलिस्टों ने बांधी गांठ, पिछड़ा पावे सौ में साठ। इसके अलावा उन्होंने और भी महापुरुषों के बयानों का जिक्र किया। इसके बाद स्वामी प्रसाद मौर्य लिखते हैं कि लगातार इस नारे को निष्प्रभावी करने और साल 2022 के विधानसभा चुनाव में सैकड़ों प्रत्याशियों का पर्चा व सिंबल दाखिल होने के बाद अचानक प्रत्याशियों के बदलने के बावजूद भी पार्टी का जनाधार बढ़ाने में वो सफल रहे थे। उनका कहना है कि उनके प्रयासों का ही परिणाम था कि सपा के 45 से 110 विधायक हो गए। स्वामी प्रसाद मौर्य ने लिखा कि बिना किसी मांग के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने मुझे विधान परिषद में भेजा और इसके बाद राष्ट्रीय महासचिव भी बनाया। इस सम्मान के लिए मैंने उनको धन्यवाद भी दिया है। स्वामी प्रसाद मौर्य ने इस पत्र में दावा किया कि साल 2023 में उन्होंने ही ये सुझाव दिया था कि जातिवार जनगणना कराई जाए, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और पिछड़ों के आरक्षण को बचाने के लिए पार्टी की ओर से एक अभियान चलाया जाए। अपने तमाम बयानों और अभियानों का जिक्र करते हुए स्वामी प्रसाद मौर्य ने कहा कि मुझे उस वक्त हैरानी हुई जब पार्टी के बड़े नेता चुप रहने के बजाय मेरे बयान को निजी बयान कह के कार्यकर्ताओं के हौसले को तोड़ने लगे। मैं समझ नहीं पा रहा हूं कि मैं राष्ट्रीय महासचिव हूं, जिसका कोई बयान आखिर निजी कैसे हो सकता है। पार्टी के कुछ राष्ट्रीय महासचिव और नेता ऐसे भी हैं जिनका हर बयान पार्टी का होता है, लेकिन मेरा बयान निजी बताकर मुझसे पल्ला झाड़ लिया जाता है। ये मेरे समझ के परे है। दूसरी हैरानी ये है कि मेरे इस प्रयास से आदिवासियों, दलितों, पिछड़ों का रुझान समाजवादी पार्टी की ओर बढ़ा है। बढ़ा हुआ जनाधार पार्टी का जनाधार बढ़ाने का प्रयास और वक्तव्य पार्टी का न होकर निजी कैसे हो सकता है। ये राष्ट्रीय महासचिव पद पर भेदभाव है, इसीलिए मैं इस पद से त्यागपत्र दे रहा हूँ। कृपया इसे स्वीकार करें। पद के बिना भी पार्टी को सशक्त बनाने के लिए मैं तत्पर रहूंगा। आपके द्वारा दिए गए सम्मान, स्नेह और प्यार के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो पत्र हमने आपको पढ़कर सुनाया, ये स्वामी प्रसाद मौर्य ने अखिलेश यादव के नाम लिखा है। स्वामी प्रसाद मौर्य का ये पत्र जैसे ही सामने आया, समाजवादी पार्टी के नेताओं की प्रतिक्रियाएं भी आने लगी।
सपा के कार्यकर्ताओं का कहना है कि स्वामी प्रसाद मौर्य के बयानों की वजह से पार्टी की छवि खराब हो रही थी। ऐसे में अगर उन्होंने अपने पद से त्यागपत्र दिया है तो फिर इसका स्वागत किया जाना चाहिए। ब्यूरो रिपोर्ट, MEDIAHALCHAL.